उना में शुकरवार को भारतिय जंता युआ मूर्चा की प्रदेश कारे समीती की बैठक भाजपा कारेले दीब कमल से शुरू हुई इस मौके पर भारति जंता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल ने बत और मुख्यती ती शुरुकत की जबकि भाजपा के पूरु प्रदेश अध्यक्ष और विधायक सत्पाल सिंग सत्ती भी विशे शुरूप से बैठक में उपस्थित हुए इस मौके पर डॉक्टर राजीव बिंदल ने पार्टी हाई कमान द्वारा जौरी के गए दिशान निर्देश और कारे कर्मों को यूआ कारे करताओं के साथ इसाज़ा करते हुए आगामी लोगसबद चुनाओं के लिए कमर कसने का अभान किया उन्होंने कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के विकास आत्मक विजन के आधार पर भाजपा लोगसबद चुनाओं में उतर रही है मोदी सरकार के जनकल्यान कारी कारियों और पार्टी की विचारधारा को जनजन तक पहुँचाने में यूआ मोर्चा कारे करताओं का महत्तोपूर्ण किरदार रहेगा भारतिय जनता पार्टी का संगठन बना और संगठन विस्तार का काम तेज गती के साथ चल रहा है आपने नोटिस किया प्रदेश पदाधिकारी प्रदेश की टीम का गठन हुआ तत्पश्चात जिला की टीम का गठन हुआ मंडल की टीम का गठन हुआ जिलों की बैठके मंडलों की बैठके ये सारा कारिक्रम करने के बाद मोर्चों की तरफ भारतिय जनतापाटी तेजगती से आगे बढ़ी है आज भारतिय जनतापाटी युवा मोर्चा प्रदेश की कारेसमिती आज उना में संपन्न हो रही है और पूरे प्रदेश से युवां आज इस बैठक में पधारे हैं इसी प्रकार अगले कल यानी 18 तारीक को भारतिय जनतापार्टी अनुसूचित मोर्चा के पदादिकारियों की बैठक शमला में है इसी प्रकार 19 तारीक को भारतिय जनतापार्टी महिला मोर्चा के पदादिकारियों की बैठक शमला में है अर्थात हमारी जो फ्रंटल और्गिनाईजेशन से वो और तेज गती के साथ संगटन विस्तार करते हुए आगे चलें इस लक्षे की प्राप्ति के लिए हम लगें साथ ही भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर राजीव बिंदल ने प्रदेश कॉंग्रस सरकार को भी चुनाव से पूर्व दी गई दस गारेंटियों के मामले पर जम कर घिरा उन्होंने कहा कि चुनाव से पूर्व कॉंग्रस जंता के साथ जूटे वादे करके राजनीती करती रही लेकिन अब जब उन्हें पूरा करने का समय आ गया है तो कॉंग्रस अपने करतव निर्वहन से बचने के लिए दोशार रोपन कर रही है कि 2022 के अंदर जब वो बड़े बड़े भाशन कर रहे थे वोट लेने के लिए तो राजनीती कर रहे थे या वो खेल नीती कर रहे दोजार बाइस के अंदर माननी है उपमुक्य मंत्री जी के बयान है मैं आपको सुना देता हूं नहीं तो आप अपने कैमरे में से निकाल ल जी हैं उनकी भी गरंटी है और हम उनकी गरंटी के साथ खड़े हैं तब तो क्या कर रहे थे तब तो राजनीती ठेट राजनीती कर रहे थे और रहत और पुनरनावास का सवाल है तो सरकार बनाई है तो जनता की सेवा तो करने पड़ेगी और वो नहीं कर रहे है वाप यह हमारा चार ज्याब के लिए उना से अमित शर्मा के रिपोर्ट